Hello students, welcome back to my YouTube channel Knowledge Gainer. I hope आप लोग सभी स्वस्थ हैं और एग्जाम के लिए अच्छी तरह से प्रिपेयर कर रहे हैं। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक काफ़ी इंपॉर्टेंट assignment वर्क का मतलब कि एक पीडीएफ आप लोग के साथ शेयर करना चाहता हूँ, जो कि है आपका टॉपिक institutional Planning है कि नहीं। तो इस assignment को हमें कैसे लिखना होता है, ये आपके लिए एक हेल्पफुल मतलब कि वीडियो रहेगा, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और अगर आप लोग को वीडियो हेल्पफुल वर्थी हुआ तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दें। और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इस assignment वर्क में सबसे पहले आप लोगों को लिखना होगा इंट्रोडक्शन ऑफ institutional Planning. उस, उसके बाद अगला होगा आपका point characteristics of institutional planning. Then अगला होगा आपका scope of institutional planning. Then next होगा आपका limitation of institutional planning and आपका जो एंड में होगा Conclusion. तो आइए देखते हैं ये assignment वर्क हमें कैसे लिखना है। तो सबसे पहले आप लोग ऊपर assignment वर्क लिख लें। तो इसका जो हेडिंग होगा वो आप लोग ऐसा डालें, institutional planning and scope of institutional planning, है कि नहीं। ये होगा आपका हेडिंग। सबसे पहला आपका टॉपिक होगा इंट्रोडक्शन। तो आप लोग इस तरह से लिख लें, यहाँ पे मैंने लिख दिया, आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि institutional planning is a means of accomplishing widespread targets of education when a plan is prepared by a particular institution on the basis of its own development and improvement. It is called institutional planning, in which each secondary school must have its own plan. ये होगा आपका इंट्रोडक्शन। उसके बाद अगला आपका टॉपिक होगा वो है characteristics of institutional planning. Institutional planning के जो Characteristics होंगे वो होंगे आपके जैसे कि नीड बेस्ड। तो इसका आप लोग ऐसे लिख सकते हैं कि institutional planning is prepared on the basis of felt needs of school by officials of particular institution. These needs may be relating to school, organization, curriculum, co-curricular activities etcetera. उसके बाद आप लोग लिख सकते हैं अगला पॉइंट स्पेसिफिसिटी, जो कि 2 नंबर में आप लोग लिख सकते हैं Characteristics. उसके बाद 3 नंबर में आप लोग लिख सकते हैं प्रिंसिपल ऑफ ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन। उसके बाद 4 नंबर पॉइंट में आपका होगा एग्यूमेंटिंग ह्यूमन एफर्ट्स, आप लोग अलग भी लिख सकते हैं। उसके बाद 5 नंबर में आपका होगा गोल ओरिएंटेड। उसके बाद 6 नंबर में आपका होगा cooperative, then flexibility, then durability. इसके बाद आप लोग 9 10 और ऐड कर सकते हैं। जो आपका assignment वर्क है मार्क्स के हिसाब से आप लोग जितना लेंदी बना सकते हैं बना सकते हैं। आप लोग जितना आपका assignment में मार्क रहेगा उतना ही आप लोग लेंदी मतलब कि ये जो assignment है वो करें, है कि नहीं। उसके बाद अगला आप लोग हेडिंग डालना होगा सी नंबर में नीड ऑफ institutional Planning. ये आप लोग इस तरह से लिख लें। मैं यहाँ पे जूम कर दे रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे।
तो ये जो टॉपिक है नीड ऑफ institutional Planning, इसमें आप लोग पांच मतलब कि सब टॉपिक डाल सकते हैं, है कि नहीं, एटलीस्ट। उसके बाद अगला आपका हेडिंग होगा स्कोप ऑफ institutional Planning. तो यहाँ पे आप में क्या लिखना है आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि करिकुलम, टीचिंग मटेरियल्स, देन अगला है आपका बिल्डिंग, इवेल्यूशन, को करिकुलर एक्टिविटीज़, है कि नहीं। इसके बाद आपका अगला हेडिंग होगा लिमिटेशन ऑफ institutional Planning, ये भी आप लोग लिख सकते हैं शॉर्ट में। और आपका एंड में रहेगा Conclusion, है कि नहीं। आप लोग चाहते हैं कि और लेंदी बनाए इस मतलब assignment वर्क को, तो आप लोग और भी मतलब पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं। तो कैसा लगा आप लोगों को वीडियो प्लीज़ कमेंट में बताएं, और अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दें, और आप लोग कहाँ से मेरा वीडियो वॉच कर रहे हैं आप लोग प्लीज़ कमेंट में बताएं। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।